पांच सो और हजार रुपए के पुराने नोट बंद करने के फैसले के ग्यारे दिन बाद भी बैंक और एटीम पर लंबी कतारें लगी हुई हैं। कुछ लोग घंटों लाइन में खड़े होने के बाद भी पैसे नहीं निकलवा पा रहे हैं। वही कुछ लोग दो हजार का नोट हाथ लगने से छुट्टे की चकर में परिशान हैं। लेकिन दिल्ली के जसोला के रहने वाले इम्तियाज के साथ कुछ अलग ही हुआ। बीस हजार रुपए लेने के लिए करीब चार घंटे लाइन में लगने के बाद इम्तियाज को रकम तो मिली। लेकिन 10-10 रुपए के सिक्कों के रूप में। लाइन में इतने घंटे खड़े रहने के बाद इंतियाज के पास ये सिक्के कंधे पर लाद कर घर ले जाने के सिवा कुई चारा नहीं था। इंतियाज जसूला की जामिया को आपरेटिक बैंक से पैसे निकालने गए थे। ल